Hanif Mohammad Pakistan cricket के लेजेंड, या यूं कह लीजिए कि यही वो खिलाड़ी है जिसने Pakistani cricket की नींव रखी थी। वैसे तो इन्होंने पाकिस्तान के लिए 55 Test match में 43.98 की एवरेज से 3915 रन बनाए, लेकिन ये आंकड़े इनके कद को जस्टिफाई नहीं करते। हनीफ की बैटिंग के कई किस्से हैं और इन किस्सों में एक सबसे खास है। एक बार हनीफ ने एक मैच बचाने के लिए मैदान पर 970 मिनट यानी कि 16 घंटे से भी ज्यादा बैटिंग की थी। साल 1934 की 21 दिसंबर को पैदा हुए हनीफ क्रिकेट के पहले लिटिल मास्टर कहे जाते थे। सुनील गावस्कर और सचिन तेंदुलकर से भी पहले उन्हें लिटिल मास्टर बुलाया जाता था और इस लिटिल मास्टर ने अपने बल्ले से पाकिस्तान को कई बार बचाया। ऐसे ही एक किस्सा है साल उन्नीस सौ सत्तावन से। पाकिस्तान की टीम West Indies के दौरे पर थी। टीम को 5 Test match की सीरीज खेलनी थी और पहला मुकाबला ब्रिजटाउन में खेला जा रहा था। इस मैच में West Indies ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया था। West Indies ने 9 विकेट के नुकसान पर पाँच सौ उनासी रन बनाकर अपनी पारी घोषित कर दी। अड़ गए हनीफ। अब इस पहाड़ जैसे लक्ष्य के सामने पाकिस्तान की टीम 106 रन पर ही सिमट गई। इसके बाद West Indies ने पाकिस्तान को फॉलो ऑन के लिए बुला लिया। पाकिस्तान की पहली पारी देख West Indies के प्लेयर्स अपनी जीत पक्की समझकर बैठे थे और ऐसा ही कुछ हाल उनके फैंस का भी था। ये वो दौर था जब टेस्ट क्रिकेट ही खेला जाता था। ऐसे में इसकी दीवानगी अलग ही लेवल पर थी। लोग स्टेडियम में सीटों के साथ जमीन से लेकर आसमान तक भर जाते थे और ऐसे ही लोगों में शामिल एक लोकल फैन पेड़ पर चढ़कर इस मैच का लुत्फ उठा रहा था। और फिर पाकिस्तान के लिए Hanif Mohammad फिर से ओपनिंग करने आए। हनीफ आए और टिक गए। इस बार उन्होंने टेस्ट इतिहास की आज तक की सबसे धीमी पारी खेली। उनकी ये पारी इतनी स्लो थी कि पेड़ पर चढ़कर मैच देख रहा वो फैन वहीं सो गया और सोते सोते पेड़ से नीचे गिर गया। इसके बाद उसे अस्पताल पहुंचाया गया और वहां जाकर पता चला कि उसके पैर में फ्रैक्चर हो गया है। और मजे की बात यह है कि पैर तुड़वाने के बाद जब इनको होश आया तो इनका पहला सवाल था, हनीफ आउट हो गए या अभी भी बल्लेबाजी कर रहे हैं? डॉक्टर ने जवाब दिया, हाँ वो बल्लेबाजी कर रहे हैं, सौभाग्य से आप फिर से स्टेडियम तक नहीं चल पाएंगे और उन्हें बल्लेबाजी करते हुए देखने की परीक्षा से बच गए। अब इस किस्से को कुछ लोग सच मानते हैं और कुछ झूठ, लेकिन Hanif Mohammad की 970 मिनट की 337 रन की ये पारी टेस्ट क्रिकेट की सबसे लंबी पारी है। मैच पर वापस लौटे तो दूसरी पारी में 8 विकेट के नुकसान पर छह सौ सत्तावन रन बनाकर पाकिस्तान ने अपनी पारी घोषित की, जिसके बाद West Indies बल्लेबाजी करने आया और ये मैच ड्रॉ पर खत्म हुआ। वहीं सीरीज को West Indies ने 3-1 से अपने नाम किया। इस वीडियो में बस इतना ही। मैं हूं गरिमा। स्पोर्ट्स से जुड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए The Lallantop. और अगर अभी तक आपने हमारे नए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाके हमारे नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। शुक्रिया।